नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Prabhat Tiwari study IQ पे। दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की कि sscgd 2021 की वैकेंसी पर दोस्तों new update पर एक वीडियो बनाइए, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पर मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, बहुत सारे लोग निगेटिविटी फैला रहे हैं कि आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो गया है, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपका ऑनलाइन फॉर्म दोस्तों कितने बजे से स्टार्ट हो सकता है, अगर आज स्टार्ट नहीं हुआ तो कितने दिन लग सकते हैं आपके sscgd के फॉर्म को स्टार्ट करने में। और कई सारे लोगों का डाउट है कि इस बार क्या एनसीसी वालों को बेनिफिट मिलेगा, तो जी हाँ दोस्तों, इस बार एनसीसी वालों को बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं दोस्तों आपके राजनाथ सिंह, इन्होंने दोस्तों ऑफिशियली ये घोषणा की थी कि जितने भी सेंट्रल की जॉब आएगी उसमें आपको पाँच नंबर दोस्तों दिया जाएगा रिटन एग्जाम में। तो इस बात को तो आप ध्यान रखिएगा कि इस बार sscgd की भर्ती में आपको एनसीसी वालों को पाँच नंबर मिलेगा। और दोस्तों इस पर मैं प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा नोटिफिकेशन आने के बाद, इसीलिए sscgd की पल पल की अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। तो दोस्तों चलिए हम आपको अपडेट दिखाते हैं कि ये दोस्तों sscgd कांस्टेबल की ऑनलाइन फॉर्म कब से स्टार्ट हो सकती है और कितना समय लग सकता है। इसके लिए दोस्तों मैं सबसे पहले जो अफवाह उड़ रही है उस पर मैं चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि अफवाह कहाँ से उड़ रही है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल पे और सर्च करना होगा यहाँ पर दोस्तों सरकारी रिजल्ट। दोस्तों जैसे ही आप सरकारी रिजल्ट सर्च करेंगे, जो आपका ऑनलाइन फॉर्म को दिखा रहा है दोस्तों, यहाँ से कई लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ से आपको दिखा रहे हैं, क्या से दिखा रहे हैं, सरकारी रिजल्ट पर जाने के बाद जैसे ही दोस्तों यहाँ आएंगे तो आपको ये दिख रहा है sscgd 2021 अप्लाई। तो दोस्तों जैसे ही आप sscgd 2021 पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे, ये मैं क्लिक कर रहा हूँ, तो जैसे ही दोस्तों आप इस पर टच करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा दोस्तों। तो यहाँ पर दिया है staff selection commission SSC constable GD CAPF NIA SSF Assam rifle recruitment 2021। यहाँ पे दोस्तों फीस का डिस्कशन किया गया है कि सौ रुपये आपकी फ़ीस है। ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होने का डेट दिया गया है कितने बजे से दोस्तों, पच्चीस तीन दो हज़ार इक्कीस से, लास्ट डेट है इसकी दस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक। फीस दोस्तों सौ रुपये है। अब दोस्तों कुछ लोग जो आपको निगेटिविटी फैला रहे थे कि आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो गया, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से कुछ लोग दिखा रहे थे कि आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो गया है, लेकिन यहाँ पर भी दोस्तों क्या दिखा रहा है कि आपका ऑनलाइन के स्टार्ट होने का दोस्तों लिंक एक्टिवेट होगा आज, यानी दिखा रहा है यहाँ पर लिंक एक्टिवेट टुडे, आज आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होगा और नोटिफिकेशन भी आज ही जारी कर दिया जाएगा। क्या दिखा रहा है कि नोटिफिकेशन भी आपका आज ही जारी हो सकता है और लिंक जो है दोस्तों आज ही एक्टिवेट होगी। ये नहीं दोस्तों कि आज जरूरी ही एक्टिवेट हो, लेकिन ये सुनाई में दे रहा है कि आपका आठ बजे तक दोस्तों आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। अब दोस्तों क्या करना है, अगर आपको भी sscgd की न्यूज़ चाहिए दोस्तों तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, और अगर आपको खुद ही प्रूफ चाहिए तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको जाना होगा यहाँ पर गूगल पे एसएससी, यहाँ पे डालना होगा दोस्तों एसएससी ऑफिशियल साइट पर जाकर आप एसएससी की तमाम जानकारियाँ चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर डालना होगा एसएससी डाल सकते हैं या फिर S S C dot N I C dot in भी डाल सकते हैं। तो मैंने दोस्तों यहाँ पर एसएससी डाला है।
तो मैं आपको लिए चलता हूँ सीधे एसएससी की ऑफिशियल साइट पर। तो ये रही दोस्तों आपकी एसएससी की ऑफिशियल साइट। मैं आपको दिखाता हूँ कि हाल फिलहाल में कोई नोटिफिकेशन आया है कि नहीं आया। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, ये दोस्तों दो नोटिफिकेशन है आपका 24 मार्च का है, उसके पहले 19 मार्च का है, फिर 18 मार्च का है, फिर 15 मार्च का है, फिर 8 मार्च का, फिर 6 मार्च का। यानी हाल फिलहाल में एसएससी की तरफ से अभी कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। रही बात दोस्तों आपके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होने की, तो दोस्तों अगर उम्मीद है कि आज आपका आठ बजे से एसएससी का फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो गया तो हो गया दोस्तों, नहीं तो दो तीन दिन लग सकते हैं, क्योंकि पिछले भी जितने भी दोस्तों एसएससी के कैलेंडर को मिलाइए, और चाहे वो आपकी एसएससी एमटीएस की भर्ती हो या फिर जो आपकी सीएचएसएल की भर्ती हो, जिस दिन दोस्तों नोटिफिकेशन दिया रहता है दोस्तों उससे दो तीन दिन लग जाते हैं दोस्तों आपके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होने में। तो उम्मीद है कि आज तो आपका आठ बजे स्टार्ट हो जाएगा। अगर आज आठ बजे स्टार्ट नहीं हुआ तो दोस्तों आपका दो तीन दिन बाद आपकी sscgd 2021 की वैकेंसी का फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। sscgd की पल पल की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपको लेटेस्ट न्यूज़ मिलती है, एकदम सही न्यूज़ मिलती है। फेक न्यूज़ दोस्तों हम बनाते ही नहीं है ज़्यादा व्यू के चक्कर में। तो अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।